भाई बहुत ही प्यारी और अनेक्सप्लोड जंग है भाई यहां फोटोग्राफ इतनी प्यारी होगे ना भाई साब सामने देखो भाई भाई वह भाई क्या चीज़ दिगड़ी सामने देवा भाई नहीं लगा होगा भाई साथ भाई पास से देखते हैं हेलो गाईज कैसे हैं आप लोग तो भाई देख रहे हैं आप कितने खुबसूरों धूप निकल रहे हैं यहां पर तो गाईज वैलकम तो माई चैनल एमजे ट्रेवल मैं जिशान गुमाने वादा हूं तिल्ली मेरी जान तो आज हम आर्केलाजिकल पार्क में जो की देली के है और साउथ देली की प्राइम लोकेशन है जहां पर बहुत सारी फैमिली आजाई में है क्योंके संडे है इसलिए बहुत जादा भीड है यहां दोस्तो अगर आप इंडिया के किसी भी कोने में रहते हो और आयो कुतुब मिनार घूमने है तो यहां पर आप जरूर आना क् पांसो मीटर की दूरी पे है कुतुब मिनार से इसका नाम है आर्केलाजिकल पार्क जो की दहली महरोली के अंदर है तो गाइस जैसे के आप देख रहे हैं कितनी सारी फैमिली यहां आई भी हैं संडे के दिन और बच्चे वगरा सब हैं यहां तो दोस्तों यह जो रास्ता हमें कैफिय स्टोन से होता हुआ लेके गुजरेगा वगर कैफिय स्टोन हमें नहीं जाना है हमें जाना हें जंगलों में और हम देखने वाले हैं आज वहाँ पे मगबरे और तो काफी पराने घंडर स dönग केली यह है कैफे स्टोन के लिए इसमें दर आस्ता जहां आप देख रहे हैं जील वगर आएं संडे की दिनिया भूस सारे कपस बगर आएं कुली खां का मगबरा भी इसी के पीछे हैं इसी के अंदर से ही इंट्री करेंगे बनी आप देखे सामने कुली का मगबरा है और यह पीछे जंगल आप देख रहे हैं मेरे सारा जंगल है जो कहीं तकuted कोना नहीं नजरा आरहे है आज संडे में आप देखें कितनी भीड है और यहां पर जो भी टिकेट चार्ज है उनका वो टिकेट चार्ज दे रखा इना में अपने यहां पर आप टिकेट वगरा ले सकते हैं संडे के दिन टिकेट लगता है दोस्तों चल रहे हैं हम आगे की तरफ अभी हम शॉर्टकट लेते हैं यहां से खूटते हैं देखते हैं जब गलों में कुछ दिखता है तो दोस्तों यहां का जो पहला अट्रेक्शन है वो है जमाली कमाली मस्जिद और उसके बार राजों की बावली बाकी आप यहां पर आएंगे तो बहुत सारी चीज़ हैं जो आपको देखने को मिलेंगी यहां पर ऐसे यह माल पे रखें जहां आप जाकर देख सकते हैं अभी हम चल रहे हैं आगी की तरफ और जानेगे इसको देखेंगे अच्छी तरीके से फिरहां यह देखें सामने जहीं नजर आ रही है मुझे आप देख रहे हो तो चलते हम नीचे की तरफ और वहां आप जाके देखेंगे, मैं आपको दिखाता हूँ चलता हूँ, अभी करीब जाके हम उसके देखते हूँ तो देख रहे हैं आप कितनी खूबसूरत है ये और कितनी बड़ी है जील जो की एक तरफ सूप चुकी है पूरी सूरज सामने परता हूँ अच्छी धूप निकल रही है यहां संडे के दिन इतनी भीड होने के बाद भी लगती है भी और मैं आपको प्रेन दिखाता हूँ उपर एक प्रेन आ रहा है ये देखें सामने से ये प्रेन जिसके आवाद आप सुन रहे हैं कितने तेर आवाद आ यह स्कीन पर तो दोस्तों चलते हैं भार के तरह आप अब देखते हैं और क्या क्या चीज़ें है यहां पर छीलती जों मैंने आपको दिखा दी है कि अंदरी गंडर जंगल आप देख रहे हैं सामने मुझे गुंबन दिख रहे हैं मगबरा दिख रहा है यहां अंदर हम जाते हैं देखते हैं क्या चीज़ है यहां हो इस भीन आएट गया टो अच्छा जो आड़े हाज़ा जो रहे हैं तर अट्र आड़ा स्टावाल जे हाजार को आड़ा तर यहां जोग्षाओन आज हैं गतना पुराना जाचें आधा चाहिए पांसो शयो क्राद हैं जाच चैसाल पुराना जोड़ाना है तो जाचाचा गार्ड थे हैं अपर गलत कम कुरता है ना लगकारादी प्यार कुरता है इडिली माना है अच्छा लिए अच्छा गाट को मस्ताने है तस्लिए रगजाग आए अधा बुझो थे के चाचा आप तो बहुत जाए है अब ही पीछे से में ऐठरे हो तो है हाना कि और देंस सेग्ढ़ चले हैं में इभाया कि वेकल कूछ फ़ाइब डीपकल में यहां से हम भूमते हैं आगे की तरफ उपर चड़ेंगे इस पर उपर से जाके देखेंगे यह ताग बना रखी है और यह बहुत सारी महराबे हैं यहां बनीवी हैं आप देख रहे हैं और हर महराब के अंदर एक छोटी सी ताग दे रखी है जैसे कि कुछी की रहने की जगा आप कोई रहता हो यहां यहां पहले जमाने में कुछ होता हुगा है तरफ चंदर और और सामने देख रहे हैं आप राजो की बावली है यह जहां हम पहले विलॉग में घूम चुके हैं अभी मैं आपको बता दूँ जो ऊपर कबर थी सब वो डैमो थी वो औरिजनल जो कब हैं सब वो नीचे हैं इसके यह गुमबद देख रहे हैं आपको दिखा रहा हूं यह बहुत नीची है इसके हाइड जादा नहीं है तो यह छोटी है नीची जो जाना पड़ता है यह और चलते हैं कि हम ऊपर जाते हैं और देखते हैं इसे कर दो कि दो कि दो कि यह बच्चे चाचा को परिशान कर रहे हैं खूब वो मना कर रहे हैं यहां पर इन कबरों पर किसी का नाम तो नहीं नहीं नदर आ रहा है कि दोस्तों यह बहुत ही पुराना कब्रिस्तान है तकरीबन 600 साल पुराना जीसे आज भी बहुत बहुत ही साहत मुद्द साफस तरह रख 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 था है इसे पुरा को अब ही हम बाहर की तरफ चलते हैं और बहुत बड़ा जंगा लेंगे पीगे जा जा लिन्हाज तो गाइस चलते हैं हम भार की तरफ और ये बाहर इनकी लड़ाई हो रही है ये चिल्ला के वापस चपक गए अभी हम चलते हैं अभी शाम का टाइम हो गया है जहां पे लोग बहुत कम होते जा रहे हैं और आगे एक और हमें कुछ लिकरा है तो देखते हैं इसमें क्या अंदर इसमें नहीं जा सकते हैं क्योंकि ताला लग रहा है और पूदना मुझे ठीक नहीं लग रहा है तो हम चलते हैं अगे की तरफ कबर हैं उसके अंदर दो जिस पर नाम नहीं लिखावा है किसी था तो वैस देखिए सामने कैसे खंडर में बदल चुकी हैं ये दिवारें जो किलों के थी और मैं अब जंगलों के बीच में अंदर आ चुका हूं मैंने वेलकम कर दिया जंगल को अब मैं देखता हूं यहां मुझे क्या क्या सामने एक जंगा है जहां हम मुझे अच्छा लग रहा है है फोटोग्राफी बहुत अच्छी होगी देख रहे हैं आप कितनी बड़िया जंगा यह और जो कि खंडर में बदल चुकी है ऐसा लगता है जैसे किसी का घर हुआ करता था किसी टाइम में यह उबर चलके हम किते हैं इसे यह खुबसूरत जंगल जो आप खंडरों में तबदील होते जा रहे हैं और सामने एक सुरं में मुझे दिख रही है जो आप शायद देख पा रहे हूं आपको दिखा रहा हूं इसके अंदर हम नहीं जाएंगे घने जंगलों में आ चुब हुआ है मैं बहुत ही घने कि यह रास्ता किधर जा रहा है इधर चल के हम देखते हैं यह मैदान सा बना है बच्चे किर्पिट खेलने और यह किले के पीछे भी जंगल है जो भाई देख रहे हैं कि इतना घना जंगल है और यह क्या चीज़े बना रखी हैं जी सब पहचान भी नपा रहे हैं कि समझ इतनी खूबसूरत वाद यह आई है और यह सामने देखें कि छोपरी सी बनीवी क्या चीज़ है है तो पर चल के बैटते हैं दोस्तों यह थोड़ी दर बैटेंगे उसके बाद हम आगे की तरफ चलेंगे यह देखी जंगलो भाई साब सामने देखो भाई हो वै भाई भाई क्ली क्या चीज़ दिट गहीं सामने देखा भाई नीमख मैंगे चाना बाइब भाई साफ धाय्य पास से देखते है पहला विल्लॉगर ब्भाई जसने कवड़ कर ना किसी नीच नज्य नजर आती भाई यहां पर रहे जाते हैं और ब्र यह मेरे को देखके भागने लगी है भाई सब शक हो गया वाई से मैं इसके पिछारों बहुत तेजी चलने लगी है शक हो गया सब पूरा पूरा कि मैं इसे पकड़ने या छेड नारों से और तेज तेज चलने लगी है यह देख रहे हैं रुप्ते भाई कि देखते हैं कितने करीब जा सकते हैं इनके और चल रहे हैं इनके करीब में और पोटू कीची के इनके करीब से तुम्हारा भाई पहला विलोगर है जिसने नीलगाएं के कैप्चर कर लियए अपने केमरें हैं पहली बार में तुम्हारे भाई चल रहे हैं हम बाहर की नहीं ही क्योंकि मुझे डर रही हैं मेरे से याप तो मुझे चलना चाहिए बाहर और मैं आपको दिखाता हूँ कुछ और चीज अब जंगल हूँ मैं आ चुका हूँ मैं बाहर बखुत बड़े जंगले हैं तो अभी हम चल रहे हैं आगे देखो एक चीज और दिख रही है सामने मोर नजर आ रहा है अगर आप देख रहे हो दो है देखो सामने देखो बिल्कूल मोर है है अभी इसके करीब चल के देखते हूँ है ब्यामिया से मेरे आने की आहट हो गई उसे और उन्हें सुन ली है इसलिए हो मुझसे दूर भाग गया है तो बहुत दूर हो गया हो चलते हैं हम वापस अभी और ढूंते हैं और भी कोई चीजे भाई जितना मैं आगे चलता जा रहा हूँ ना उतना ही खामोश होता जा रहा है जंगल और मैं अब यहां एक मदर्सा है बच्चों का उस तरह आ चुका हूं और यहां भी मुझे कोई दिखाई नहीं दे रहा है और सामने मेटे को लग रहा है कब्रस्तान है सामने भी तो दोस्तों आप देख रहे हैं कितना बड़ा यह पार्क है जहां मैं घूम रहा हूं और तीसरा यह विलोग है मेरा यहां पर कब्रस्तान भी है और मदर्दार यह बच्चे से कुछतें क्या चीज है अजिए बेटे कान सी धरगाई यह कौंसी धरगाई यह कॉंसी धरगाई यहिए है दिल्ली तो है कि क्या नाम है इनका बागवाली मस्जिद क्या नाम है तुम्हारा ये थि बागवाली मस्जद। अब चल रहे हम बाहर और कुछ देखेंगेokayто अब देक्रहे हैंक devast मज्जिद मुमाह blahob नहीं ha 흑 एकमर आखियाट और मिनाड नहीए तो यह मुझ नहीं थिसमें कोऊं भी हो जो दो कोऊं दो कोऊं पक हो जो डिवार ए बना रखाãy तो गाइस चलते हैं बाहर की तरफ जाते जाते मैं आपको दिखा दूँ एक और चीज जो की है घोड़े का अस्तबल जिसे हम देखेंगे और देखके चलेंगे धर के तरफ अपनी क्योंकि अब हो गई है शाम तो दोस्तो शाम में बन भी हो जाता है छे बजे तो गाइस अग और दोस्तो आपके लाइक और कमेंट से यूट्यूब मेरे वीडियो को आगर रिकमेंट करेगा तो मैं यह वीडियो और जादा चलेगी और आप चाहते हो मैं आपके प्लेस में आऊं तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं कि कौन सीटी में मैं आपकी आऊं तो आप द दोस्तों गुडबाई मिलते हैं अगले विलोग में धन्यवाद और हाँ गाइज ये देली की आर्केलोजिकल पार्क ये जगा का नाम है जो की कुतुब मिनार के सामने है जिसका नजदी की मैट्रोस सेशन है कुतुब मिनार ओके दोस्तों आप कहीं से भी आ रहे हैं इंडिया में और कुतुब मिनार देखते हैं तो ये जरूर देखने है थैंक्य दोस्तों